दोस्तों अक्सर ऐसा देखने में आता है कि जब भी कोई UPSC क्लियर करता है तो वो सबसे पहले IAS या IPS बनने के बारे में सोचता है और अक्सर मूवीज में भी ऐसा ही दिखाया जाता है बात करें IAS की पावर की तो वो जिले का सबसे बड़ा दिकारी होता है और उसके पास और शहर के सबी विवागों की तेखरेक की जिम्मेदारी भी होती है लहाजा ये काफी बड़ी पोस्ट होती है लेकि क्या आपको पता है कि UPSC क्लियर करने के बाद भी कई ऐसी जॉब्स है जो इससे कई ज्यादा पावरफुल है अब आप सोच रहे होंगे कि भला इनसे पावरफुल जॉब और काउन सी हो सकती है तो आज के इस वीडियो में हम आपको इनके बारे में बताने वाले हैं चलिए जानते हैं सबसे पहले इस वीडियो से शुरुआत करते हैं IDAS के साथ जिसका पूरा नाम है Indian Defense Account Service ये UPSC क्लियर करने वाले कैंडिडेट्स के लिए कई सारे करियर आप्शन्स में से एक है वहीं आपको बता दें कि ये A-grade वाली सरकारी जॉब होती है जिसमें tough exams और interview निकालने के बाद सेलेक्टिड कैंडिडेट्स की सेलेक्टिड कैंडिडेट्स का काम आर्मी, एर फोर्स, नेवी, डियाडियो, ओर्डिनेंस फैक्ट्री, कैंटीन स्टोर्स डिपार्ट्मेंट और बॉर्डर रोड और्गनाईजेशन की अकाउंट की तेखरेक करना होता है वह Indian Defense Account Service यानी IDAS में काम करने वाले लोगों को टेप्रामेंटल स्टोर्स की अकाउंट्स को सम्हालने के अलावा इनकी पोस्टिंग कई तरह के सरकारी ओगनाईजेशन और मिनिस्ट्री में भी की जाती है इतना ही नहीं, इस पत्पर काम करने वाले लोगों को भारतिय सेना के नियुक्त राष्ट शांती मिशिन पर विदेश में भी भीजा जा सकता है। इन सभी बातों को सुनने के बाद तो आपको समझाई गया होगा कि यह सरकारी नौकरी कितनी बाउर्फल है। आपको बदा दें कि इस पोस्ट पर नौकरी मिलने से पहले कई चरणों में ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग खत्म होने के बाद पोस्टिंग से पहले ने कुछ दिन के लिए नेशनल अकैडमी ऑफ डिफेंस फिनेंशल मैनेजमेंट में भीजा जाता है। जो पुणे में महीन सभी ट्रेनिंग को खत्म करने में 24 महीने यानि 2 साल का समय लगता है। तो करियर के लिहास से ही एक ऐसी जौब है जिसमें बहुत सारा पैसा और प्राइड भी जुला हुआ है। अब बात करें I.R.A.S की तो ये जौब भी उन्ही सिलेक्टिट कैंडिडेट्स को मिलती है जो UPSC यानि यूनियन पॉब्लिक सर्विस कमिशन जैसे टफ एक्जाम्स क्लियर कर चुके होते हैं। इसे इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विस के नाम से भी जाना जाता है। इसमें आर साल 25 से 30 आफिसर्स का सेलेक्शन होता है। आपके जानकारी के बता दें कि I.R.A.S में काम करने वाले अधिकारी इंडियन रेलवे के फिनांस और अकाउंट्स के मेंटेनिंस के लिए रि काम करते हैं। वह इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विस में काम करने से पहले इने पूरे तो साल तक ट्रेनिंग दी जाती है। ये ट्रेनिंग कई अलग अलग जगे और स्टेप्स में दी जाती है। इसकी शुरुवात मसूरी के लाल बहादुर शासरी नेशनल अकैडमी जो नचनल अकैडमी आफ इंडियन रैलवेस वलत रहा और फिर फरीदाबाद में नेशनल इंस्टीट ऑफ फिनेंशल मैनेजमेंट बहत्म होती है। यह सभी सेलेक्टेट के इन्डिदेट्स को फिनेंशल मैनेजमेंट की गुण सिखाए जाते हैं। इसके साथ ही आई एर क्लियर करने के बाद इस जॉब को चुन सकते हैं आप बात करते हैं तीसरे ओप्षिन की तो इस इंडियन सिविल अगाउंट सर्विस यानी ICAS के नाम से जाना चाता है वहीं इस पोस्ट पर काम करने वाली लोग सरकार क्या दीन काम करने वाली मिनिस्ट्री ओफ फिनांस में अ दूसरा पार्ट Institute of Government Accounts and Finance में पूरा किया जाता है और बाकी बचीवई ट्रेनिंग आउन जॉब मिलती है इस पूरी ट्रेनिंग के खास बात यह है कि इसमें एक फॉरिन टूर भी शामिल होता है तो आज इस वीडियो को देखने के बाद शायद कई आइस्पिरिंट उस जॉब को करियर ओप्शन के दौर पर दरूर देखेंगे अब बात करते हैं उन सभी से सबसे इंपॉर्टेंट और पावरफुल पोस्ट की जिसे इंडियन ओडिट अकाउंट सर्विस यानि IAAS के नाम से जाना जाता है जो कम्ट्रोलर और ओडिटर ज अकाउंट सर्विसेस के अधिकारियों को विदेश में नौकरी करने के भी कई मौके मिलते हैं और इनकी सभी पोस्टिंग किसी ना किसी मेट्रो सिरीज में ही की जाती है जो इससे और शानदार बना देती है इस डिपार्टमेंट में 35,000 से जादा लोग काम करते हैं ये एक पिर्फ देश की राष्टपती के लिए जवाब देई होती हैं तो अब आप समझ गए होंगे कि जहां शुरुआती तीन पोस्ट पर काम करने वाले लोगों का काम अकाउंट्स को बनाना होता है तो वह इंडियन और अडिप अकाउंट्स को चेक करना होता है इतना ही नहीं अगर आप Indian audit account service में 16 साल तक काम करते हैं तो आप किसी भी state की accountant general बनने के लिए eligible हो जाते हैं और इसके बाद आपके एक signature पर state के finance से जुड़े हुए कई facility के होते हैं इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक state की chief minister को भी finance से जुड़ा हुआ कोई bill pass करने के लिए state की account general के signature की जरूरत होती है तो जरा सोच के देखिए post की power कौन इस तरह की job नहीं करना चाहेगा तो दोस्तो आप इस वीडियो को ज़ादा ज़ादा शेयर करें ताकि बाकी लोग जो UPSC की तयारी करने उन्हें भी इसके बारे में पता चल जाए इसके साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करने के बाद आपको उपर बताई गई साभी जॉपस में से सबसे दमदार कौन सी लगी कॉमेंट करके शुरू बताएं